Smart and legal guidance. Download the application now.
नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक वीडियो के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूं। जो लोग अपना जुडिशियल एग्जाम्स के लिए अब अपीयर होने वाले हैं उन लोगों को ना कुछ जजमेंट्स के मैं थ्रू आपको वीडियो प्रोवाइड कराता रहूंगा, जिससे कि आपके जो रिसेंट जजमेंट्स हैं ना टॉपिक के ऊपर, जो 100% उम्मीद है कि ये टॉपिक्स तो हमारे को एग्जाम के अंदर पूछे ही जाएंगे, तो उनके जजमेंट्स अगर हमारे दिमाग में रहेंगे तो प्रीलिम्स में भी हमारे को एग्जाम के लिए अपीयर होते टाइम आसानी रहेगी और मेंस में भी हमारे बहुत ज्यादा काम आएंगे। जैसे कि क्वेश्चन आता है कि अगर false promise of marriage के तौर पे किसी लड़की के साथ में आ, कोई लड़का जो है फॉल्स प्रॉमिस करता है कि मैं तो तुमसे शादी करूंगा, एंड वो दोनों आपस में अपना सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाते हैं, यानी कि यहां पर लड़की से कंसेंट ले ली है एंड ये दिलासा दिलाते हुए लड़के के द्वारा कि मैं तो तुमसे शादी करने वाला हूं या मैं तुमसे शादी पक्का करूंगा, और ऐसा अपना फॉल्स प्रॉमिस किया जाता है एंड उसके बाद सेक्सुअल अपना रिलेशन बनाया जाता है, तो क्या इसको हम RAPE की डेफिनेशन में या RAPE के अपराध के अंदर हम इसको कैटेगराइज करेंगे? लड़के के ऊपर क्या RAPE का चार्ज लगेगा? ये बहुत एक कॉमन क्वेश्चन है और एक डाउटेबल क्वेश्चन है जो सबके मन में यहाँ पे सामने आता है। ये आपको मैं क्लियर तौर पे बताना चाहूंगा तीन जजमेंट्स, एक 2003 वाला Supreme Court का जजमेंट, 2007 वाला Supreme Court का जजमेंट और एक 2023 वाला Supreme Court का जजमेंट जो जनवरी के अंदर पास करा गया है। तो यहां पे हम आपको मैं क्लियर तौर पे तीनों जजमेंट्स में एक ही बात आपको याद रखनी है, क्या कि false promise of marriage does not amounts to rape. यहां पर याद रखिएगा कि एक लड़का और एक लड़की दोनों आपस में अपना सेक्सुअल रिलेशनशिप अपना बनाते हैं, कंसेंट लड़की की भी होती है लड़के की भी होती है, और लड़के ने अपना जो है लड़की को अपना सच्चे मन से गुड फेथ में बोला था कि मैं तुमसे शादी करूंगा, एंड उसके बाद जब उनका सेक्सुअल रिलेशनशिप अपना वो बनाते हैं एंड उसके बाद सर्कमस्टांसेस आगे चल के ऐसी आ जाती हैं कि लड़के वाले जो है लड़की के लड़के के घर वाले जो हैं अगर वो मानते नहीं है, एग्री नहीं करते हैं, लड़के ने पूरी कोशिश करी अपने घर वालों को मनाने के लिए, समझाने के लिए कि नहीं मेरे को इसी लड़की से शादी करनी है, लेकिन लड़के के घर वाले मानते नहीं है, नहीं हम तुम्हारी इस लड़की से शादी नहीं करवाएंगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अगर ऐसी सर्कमस्टांसेस आती हैं तो आप लोग मुझे खुद बताइए कि लड़के का यहाँ पे गुड फेथ है, बिल्कुल है, तो यहाँ पे लड़के की क्या गलती है? और लड़के ने कोई यहाँ पे लड़की को झूठा अपना प्रॉमिस तो करा नहीं है। अब ऐसे केस में वो अब जब अपने घर वालों की उसके घर वाले नहीं मान रहे हैं तो अब ऐसी सिचुएशन में केवल और केवल RAPE का चार्ज लगा के, लड़के के ऊपर RAPE का चार्ज लगा के ये गलत होगा। तो ये बात मैं नहीं बोलता, ये बात Supreme Court के द्वारा तीन जजमेंट्स में बोली गई है। पहला जजमेंट था अपना Uday versus state of Maharashtra 2003 supreme court. दूसरा जजमेंट था हमारा Pradeep Kumar versus state of Bihar 2007 supreme court. तीसरा जजमेंट अभी 2023 में भी सेम बात यही आ, आ, आई है कि M Name Ahmed versus state and city of Delhi 2023 supreme court. यहां पे तीनों ही जजमेंट्स में एक ही बात क्लियर शब्दों में बोली है कि भाई देखो, केवल false promise of marriage के तौर पे यहां पे हम लड़के को RAPE का चार्ज बिल्कुल भी नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि यहां पर सर्कमस्टांसेस को देखा जाता है कि लड़के ने जो प्रॉमिस करा था भाई वो अगर निभा नहीं पाया तो इसका मतलब ये नहीं है कि लड़के ने RAPE करा है या लड़के ने जो है लड़की की कंसेंट जो है झूठे से फरेब करके लड़की को झूठा दिलासा देते हुए या उसकी जो कंसेंट है वो फ्रॉड तरीके से, फोर्स तरीके से ली है, इसको हम बिल्कुल भी नहीं मानेंगे। लेकिन अगर यहां पे प्रोसिक्यूशन यानी कि जो लड़की है, लड़की अगर प्रोसिक्यूशन की साइड ही ऑब्वियसली है, तो लड़की अगर ये बात कोर्ट में प्रूव कर देती है जज साहब जब यहां पे हमारा सेक्सुअल रिलेशनशिप बना था वहां पे लड़के की जो इंटेंशन थी, जो लड़के का जो प्रॉमिस था वो क्लियर था, झूठा था, लड़के के दिमाग में इंटेंशन बिल्कुल क्लियर थी कि भाई ये मेरे को धोखा देने वाला है और ये केवल मेरे साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाने के लिए ये मेरे से शादी का जो प्रॉमिस करा है ये झूठा प्रॉमिस करा है वगैरह वगैरह। अगर लड़की एज अ प्रोसिक्यूशन के तौर पे कोर्ट में ये बात प्रूव कर देती है तब 100% लड़के के ऊपर RAPE का चार्ज लगेगा और 100% लगेगा। लेकिन अगर लड़की ये बात प्रूव नहीं कर पाती है, प्रोसिक्यूशन ये बात प्रूव नहीं कर पाते हैं कि during the time of sexual relationship यहां पे जो लड़के का जो प्रॉमिस था, इंटेंशन थी और यहां पे उसका जो प्रिटेक्स्ट था ये बिल्कुल गुड फेथ में नहीं था, अगर लड़की बात प्रूव नहीं कर पाती है, सॉरी, तब RAPE का चार्ज यहां पे बिल्कुल भी नहीं लगता है। क्योंकि मैंने अभी आपको एक सर्कमस्टांसेस बताई कि भाई लड़के ने गुड फेथ में अपना प्रॉमिस करा लड़की के साथ में, लेकिन यहां पे सर्कमस्टांसेस ऐसी आ गई, लड़के वाले जो है, लड़के लड़के के घर वाले जो हैं प्रेशराइज कर रहे हैं अपने लड़के को कि नहीं तुम इसको साथ शादी नहीं करोगे वगैरह वगैरह। उस केस में लड़का ऐसा प्रॉमिस के तौर पर कैसे निभा पाएगा? या फिर ये भी सर्कमस्टांसेस आ सकती है ना कि लड़का और लड़की के आपस में बीच में डिस्प्यूट पैदा हो गए, लड़ाई झगड़े पैदा हो गए, इनकी अनबंध होने लग गई, इनका ब्रेकअप हो गया, रिलेशनशिप टूट गया, तो इसको हम क्या बोलते हैं, फेल्ड रिलेशनशिप। अब भाई दोनों का आपस में रिलेशनशिप टूट गया, लड़ाई झगड़े होने लग गए, तो क्या इसमें लड़का जो है यहां पे RAPE के लिए लायबल होगा? नो, नेवर। यहां पे प्रदीप कुमार, जो मैंने आपकी Pradeep Kumar versus state of Bihar, ये ये वाला हमारा फेल्ड रिलेशनशिप का अगर मैं पॉइंट ऑफ व्यू बताऊं, ये इसके रिगार्डिंग कंसर्न बात करता है। तो यहाँ पे Supreme Court ने तीनों जजमेंट में क्लियर शब्दों में बोला, और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैंने Naeem Ahmed versus state and city of Delhi 2023 Supreme Court का जजमेंट लेटेस्ट वाला भी बता दिया, बाकी दो अदर 2003 एंड 2007 वाले landmark judgments बता दिए। तो आप लोग अगर इस वीडियो के अंदर क्रक्स के फॉर्म में मुद्दे वाली बातें, जजमेंट्स को याद करने के पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट टॉपिक वाइज अगर वीडियोस देखना चाहते हो तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। ऐसी मैं डेली बेसिस पे आपको वीडियोस प्रोवाइड कराता रहूंगा ताकि आपके जजमेंट्स लेटेस्ट वाले भी, लैंडमार्क वाले भी और एक टॉपिक को समझने के पर्सपेक्टिव से भी आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी बनती रहेगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.